नौतनवा में मदगर्णा में एजेंटों की कुरोना टेस्ट के लिए भीड ना हो इसलिए एजडियम परमुत कुमार ने एक रोस्टर बनाया महराज गंपुप निर्वाचन अजिकारी गौरो सिंग सुखरवाल ने सासना आदेश के द्रिश्टिकत एक लेटर जारी कर या आदेश दिया था कि मदगर्णा अस्थल पर प्रवेश के लिए एजेंट या प्रत्यासियों को 72 घंटे पहले कोविड टेस्ट करवाना हुगा ऐसे में नौतनवा गे रतनपूर सिस्टी पर पोविड की जाच में प्रत्यासियों जंटों की भीर्द में कुरोना संक्रमाण होते ही से फैलने की संभावना थी इस्ती को भागते हुए नतरौवा SDM ने बताया कि स्यसी रतनपूर अधिक भीडी कठाक होने और टेस्ट अन्यंत्रित होने की वज़े से यह नेड़र लिया गया है कि आज यानी 28, 29 और 30 अप्रैल को तीन-तिन नया पंचायतों के अनुसार एजेंटों को COVID टेस्ट किया 30 अप्रैल को नया पंचायत काराटिक महुआ और जारा के एजेंट अपना COVID टेस्ट जाच करा सकेंगे अतरिक्त बचे हुए एजेंट एक मई और मतगर्णा के दिन यानी 2 मई को भी कोरोना पैश्र करा पाएंगे वहीं आपको बता दे कि एजेंट कहीं से भी आर्टी पीसी टेस्ट करा कर सकते हैं इसके लिए शासन ने बायता नहीं तै किया है इसके अलावा यदि मतगर्णा के दिन तक जिनका COVID टेस्ट लेट नहीं आ पाता है तो उन्हें उनके लिए मतगर्णा केंद पर एंटिजन टेस्ट किट की व्योस्ता रहेगी एंटिजन टेस्ट करवाने के बाद ही मतगर्णा अस्तल पर प्रोश्मिया था इसलिए नोतनवा एस्टेम ने खुद एक वीडियो जारी कर यह बात पब्लिक की है सुनिए चुनाव का मतगर्णा है और यह एक सुनेशित किया गया है कि अभी एजेंटों का कुरोना परिक्षण आवस्टेक है अता भारी संख्या में एजेंट होने के वज़से CAC पर काफी भीड़ हो गया है अता यह निश्चे किया गया है कि आज 28 से कल 29 से 30 तारीकों 3-3 नय पंचायतों का अलग-अलग उसमें परिक्षण किया जाएगा ताकि भीड़ भाड़ना रहें और हम सुरक्षित रहें और साथ ही कोई चुनाव से मतगर्णा से संबंधित जो है कोई ब्योधान नहों काम में तो अतनिश्चित यह किया गया है कि आज 28 तारीकों एक वज़े से तैरैनी, देवगटी और हरपूर यह तीनों नय पंचायत है इनका आज एक वज़े से परिक्षण किया जाएगा रतनपूर में और कल जो है यानि 29 तारीकों बैकुंठपूर, सिर्शिया, खास और गजर है और 30 तारीकों खैराटी, महुआवा और चारा इन इस प्रकार नो नया पंचायत जो 99 लाक अंतरगत आते हैं उसका कोविट परिक्षण किया जाएगा और साथी या बतादो कि दिनांक एक माई को भी परिक्षण किया जाएगा जो बचे हुए लोग है और उस दिन जिस दिन मत गड़ना है और जो गाउंग बाद में आएंगे यानि लेट से आएंगे उनका भी परिक्षण किया जाता रहेगा अधा आप सभी से अनुरोध है कि बिल्कुल भेड़ भाड़ना लगा है पैनिक ना हो अपना ख्याल रखें साधानी बरते हैं इस्तीम भाफ लेते रहें और इसी के साथ मैं आप सभी को नमस्कार करता हूं जाहिए